हाय गाइस, तो अब ये जो आप वीडियो देख रहे हो ना, इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो डिस्प्ले होता है, अब डिस्प्ले के अंदर एक और चीज़ आपको देखने मिलती है, वो है Easy Mode. अब Easy Mode होता क्या है, तो यहाँ पे देखिए Easy Mode के अंदर बेसिकली क्या बताया गया है वो सब समझने की हम कोशिश करते हैं। Use a simple home screen without simple home screen layout without bigger on screen items, a larger touch and hold delay to prevent accidental actions, a high contrast keyboard for better readability, any customs you have made to home screen will be discarded. तो ये आ जाता है आपका Easy Mode का सेटिंग्स। अब बेसिकली क्या होता है कि डिस्प्ले के अंदर जाइए, Easy Mode के अंदर जाइए एंड Easy Mode यहाँ पे मैं एक्टिवेट करके आपको दिखाता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने Easy Mode एक्टिवेट किया तो क्या हुआ, बेसिकली जो स्क्रीन है वो उसका जो फॉन्ट साइज़ है वो इंक्रीज़ हो चुका है। मतलब किसी को अगर देखने में दिक्कत वाली बात आती है या उसे जल्दी से पढ़ने में नहीं आ पाता तो उसके लिए Easy Mode काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि फॉन्ट साइज़ ओवरऑल इंक्रीज़ हो जाता है इस Easy Mode के अकॉर्डिंग। अब ये तो बहुत ज़्यादा हो चुका है Easy Mode का, मेरे हिसाब से तो मैं इसे ऑफ़ कर देता हूँ। अब उसके अंदर जैसे कि अब मेरे लिए ये काफ़ी है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं ये वाले मोड से भी जो है आसानी से रीडेबिलिटी मेरे लिए अच्छी है। तो फ़ॉन्ट साइज़ वगैरह भी आप वहाँ से इस्तेमाल कर सकते हो, चेंजेस अगर आपको चाहिए तो आप वहाँ से कर सकते हो। अगर आपको और भी कुछ चाहिए तो फ़ॉन्ट का साइज़ का स्टाइल भी यहाँ पे थोड़ा सा अलग है। तो ये मेन टेक्स्ट है, आप बोल्ड करना चाहते हो बोल्ड कर सकते हो, टेक्स्ट चेंज करना चाहते हो तो टेक्स्ट चेंज कर सकते हो। तो इसके बारे में मैं तो अलग से वीडियो में आपको बता दूंगा, लेकिन इस वीडियो के अंदर Easy Mode जो होता है वो कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हो Samsung Galaxy S24 Ultra के अंदर, वो इंपॉर्टेंट चीज़ थी यहाँ पे जो मैंने आपको बताई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक करिएगा, ताकि मैं आपके लिए इस तरीके से कंटेंट जो है वो हमेशा लेकर के आऊँ। एंड हम मिलते हैं दोस्तों एक अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।